फिर आंदोलन के ऊपर झूठे आरोप मीडिया में बयान देकर के लगा रहे हैं और हम उनको जवाब देना चाहते हैं, हम उनको चेतावनी और चैलेंज देना चाहते हैं। अनिल विज जी कह रहे कि इनके पिछले एक साल के किसान नेताओं के बयान प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में सुन लीजिए, इनकी मांग केवल तीन कृषि कानूनों के वापसी की थी। हम गृह मंत्री जी को बताना चाहते हैं, पहले दिन से हमारी चार मांगे हैं। तीन कृषि कानूनों की वापसी, एमएसपी का गारंटी कानून, बिजली बिल की वापसी और पराली वाले कानून की वापसी। कोई बयान मीडिया का सुन लेना, कोई बयान प्रिंट मीडिया का पढ़ लेना। और सरकार के साथ जो हमारी 11 दौर की वार्ता हुई है, अपने खुद के केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर के बयान सुनिए और जो मांग पत्र संयुक्त किसान मोर्चा ने रखा उसको पढ़ लीजिए। झूठ बोलना बंद कीजिए। अगर हमारी बात, आपकी बात सच्ची निकले तो हम आंदोलन छोड़ने को तैयार, और हमारी बात सच्ची है तो फिर आप गृह मंत्री की कुर्सी छोड़ करके और किसानों से माफी मांग करके और जंगल में चले जाना, आपकी जगह वहीं पे है। दूसरी बात, आपने कहा बहुत बड़ी मांग मान ली, ये हमारी मांग नहीं थी तीन कृषि कानूनों की वापसी, ये तो गले में जो घंटी बांधी थी गुलाम करने के लिए उसको निकाल करके किसानों ने अपनी ताकत से फेंका है। हमारी मांग है एमएसपी का कानून, हमारी मांग है बिजली बिल पराली के कानून की वापसी, शहीद किसानों के पुनर्वास की व्यवस्था, सभी फर्जी मुकदमों की वापसी और गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी की पद से बर्खास्तगी, ये हमारी मांग है। और हम आप कह रहे हैं धन्यवाद करें प्रधानमंत्री का, इतनी बड़ी मांग मान ली, जिंदाबाद के नारे लगाए नरेंद्र मोदी के। आप हमारी ये मांगे मानिए, उसके बाद धन्यवाद होगा। और जिंदाबाद के नारे तो किसान मजदूर एकता के लगेंगे। आप आरोप लगा रहे, आप कह रहे कि ये इलेक्शन के कारण आंदोलन को लंबा खींचना चाहते हैं, राजनीतिक महत्वाकांक्षा है। महत्वाकांक्षा क्यों बढ़ने दे रहे हो, राजनीति करने का मौका क्यों दे रहे हो? आपकी सरकार चाहे तो छह घंटे में हमारी जो छह मांगे हैं उनको पूरा करके आंदोलन को समाप्त करवा करके हमें घर भेज सकती है, अगर सरकार चाहे तो। अनिल विज जी, ये आपको चेतावनी भी है, चैलेंज भी है, और घटिया बदजुबानी करना बंद कीजिए, क्योंकि आपकी सरकार की और आपकी सच्चाई पूरा देश जानता है, पूरी दुनिया जानती है। इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान। साथियों, जय किसान। मैं रवि आजाद। साथियों, कल Haryana के गृह मंत्री अनिल विज एक बार फिर आंदोलन के ऊपर झूठे आरोप मीडिया में बयान देकर के लगा रहे हैं और हम उनको जवाब देना चाहते हैं, हम उनको चेतावनी और चैलेंज देना चाहते हैं। अनिल विज जी कह रहे कि इनके पिछले एक साल के किसान नेताओं के बयान प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में सुन लीजिए, इनकी मांग केवल तीन कृषि कानूनों के वापसी की थी। हम गृह मंत्री जी को बताना चाहते हैं, पहले दिन से हमारी चार मांगे हैं। तीन कृषि कानूनों की वापसी, एमएसपी का गारंटी कानून, बिजली बिल की वापसी और पराली वाले कानून की वापसी। कोई बयान मीडिया का सुन लेना, कोई बयान प्रिंट मीडिया का पढ़ लेना। और सरकार के साथ जो हमारी 11 दौर की वार्ता हुई है, अपने खुद के केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर के बयान सुनिए और जो मांग पत्र संयुक्त किसान मोर्चा ने रखा उसको पढ़ लीजिए। झूठ बोलना बंद कीजिए। अगर हमारी बात, आपकी बात सच्ची निकले तो हम आंदोलन छोड़ने को तैयार, और हमारी बात सच्ची है तो फिर आप गृह मंत्री की कुर्सी छोड़ करके और किसानों से माफी मांग करके और जंगल में चले जाना, आपकी जगह वहीं पे है। दूसरी बात, आपने कहा बहुत बड़ी मांग मान ली, ये हमारी मांग नहीं थी तीन कृषि कानूनों की वापसी, ये तो गले में जो घंटी बांधी थी गुलाम करने के लिए उसको निकाल करके किसानों ने अपनी ताकत से फेंका है। हमारी मांग है एमएसपी का कानून, हमारी मांग है बिजली बिल पराली के कानून की वापसी, शहीद किसानों के पुनर्वास की व्यवस्था, सभी फर्जी मुकदमों की वापसी और गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी की पद से बर्खास्तगी, ये हमारी मांग है। और हम आप कह रहे हैं धन्यवाद करें प्रधानमंत्री का, इतनी बड़ी मांग मान ली, जिंदाबाद के नारे लगाए नरेंद्र मोदी के। आप हमारी ये मांगे मानिए, उसके बाद धन्यवाद होगा। और जिंदाबाद के नारे तो किसान मजदूर एकता के लगेंगे। आप आरोप लगा रहे, आप कह रहे कि ये इलेक्शन के कारण आंदोलन को लंबा खींचना चाहते हैं, राजनीतिक महत्वाकांक्षा है। महत्वाकांक्षा क्यों बढ़ने दे रहे हो, राजनीति करने का मौका क्यों दे रहे हो? आपकी सरकार चाहे तो छह घंटे में हमारी जो छह मांगे हैं उनको पूरा करके आंदोलन को समाप्त करवा करके हमें घर भेज सकती है, अगर सरकार चाहे तो। अनिल विज जी, ये आपको चेतावनी भी है, चैलेंज भी है, और घटिया बदजुबानी करना बंद कीजिए, क्योंकि आपकी सरकार की और आपकी सच्चाई पूरा देश जानता है, पूरी दुनिया जानती है। इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान। साथियों, जय किसान। मैं रवि आजाद।